दोस्तों, wealthsky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और फाइनली जिस मोमेंट की हम बात कर रहे थे वो निफ्टी के अंदर देखने को मिला और साथ ही बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिला। एक सरप्राइजिंगली मोमेंट था आज, काफ़ी स्ट्रॉन्ग मोमेंट था और एक कह सकते हैं कंटिन्यूसली पूरे डे एक प्रॉपर ट्रेंडिंग मार्केट में मैं यहाँ पे निफ्टी ऊपर चलता चला गया और ऑलमोस्ट दो सौ पॉइंट प्लस चढ़ के यहाँ पे बंद हुआ है। तो समझते हैं अब कल का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कैसा रह सकता है, क्योंकि कल इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेशन है, वेडनेसडे का ट्रेडिंग सेशन है और फिर हमारा एक्सपायरी का ट्रेडिंग आएगा। तो समझते हैं, चलते हैं जल्दी से ऑप्शन चेन डाटा पे कि कल का व्यू कैसा रह सकता है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा में कि कैसा निफ्टी और बैंक निफ्टी का कैसा डाटा बना हुआ है और किस तरीके से निफ्टी और क्या ऊपर जाएगा या फिर यहाँ से गिरेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो, सबसे पहले हम निफ्टी का चार्ट देखते हैं। देखो, ये इंट्राडे का चार्ट है। मॉर्निंग मार्केट एट इलेवन में मैंने आपको ये चार्ट पोस्ट किया था। मैंने आपको बोला था कि ये एक ट्रेंड लाइन है जो कि निफ्टी फॉलो कर रहा है। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो आप शॉर्ट कर सकते हो और जो पंद्रह हज़ार नौ सौ की पुट है उसके थ्रू मैंने आपको प्ले करने का आइडिया दिया था, क्योंकि ऐसा कोई सिनेरियो नहीं बन रहा था कि इतना स्ट्रांगली निफ्टी भाग सकता है, ये चीज़ था। हाँ, सोलह हज़ार टच कर सकता था, क्योंकि सोलह हज़ार तो बेसिकली निफ्टी एफर्ट लगा रहा था टच करने को, लेकिन सोलह हज़ार के ऊपर टिक के और ये मोमेंटम दिखाएगा, ये थोड़ा सा एक कह सकते हैं सरप्राइजिंगली मूव है। और ये जिन लोगों को मिला वो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे उन्होंने कमाया होगा और एक इम्पॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा जो मदद करी है यहाँ पे वो शॉर्ट कवरिंग ने ज़्यादा मदद करी, क्योंकि जाहिर सी बात है पंद्रह नौ सौ सोलह हज़ार काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल थे और ज़बरदस्त कॉल राइटिंग हो रही थी इन लेवल पे। और फिर जैसे जैसे मार्केट ऊपर शिफ्ट होता गया तो कॉल राइटिंग मजबूरन उन्होंने अपनी शॉर्ट कवर की है और शॉर्ट कवरिंग की वजह से यहाँ पे मार्केट ऊपर और तेज़ी से गया। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे देखो एक बार भी सीधा अपॉर्चुनिटी ये थी कि इस ट्रेंड लाइन के ब्रेक पे हम शॉर्ट करने वाले थे। ये मेरा सुबह का प्लान था कि मैंने कहा अराउंड सोलह हज़ार बीस तीस के जोन तक निफ्टी जा सकता है, तो वैसे ही मैं इस ट्रेंड लाइन को फॉलो अप कर रहा था। लेकिन हुआ क्या यहाँ पे देखो, दो बार इस ट्रेंड को ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने की कोशिश करी, यहाँ पे तो ये प्रॉपर ब्रेक नहीं कर पाया। यहाँ पे एक स्ट्रांगली इसने ब्रेक करने की कोशिश करी थी, लेकिन follow up buying follow up selling यहाँ पे बिल्कुल देखने को नहीं मिली। आप देख रहे हो ब्रेक हुआ तुरंत इमीडिएटली रिकवरी आ गई, यहाँ पे भी ब्रेक हुआ तुरंत इमीडिएटली रिकवरी आ गई। तो यहाँ पे कोई एक्चुअल में दिन में कोई शॉर्ट बन ही नहीं पाया एक्चुअली प्रॉपरली। बट बाइंग यहाँ पे हमने की नहीं थी, क्योंकि जाहिर सी बात है क्योंकि ऊपर के लेवल पे जब मार्केट जा रहा है और ऑलरेडी लेवल पे धीरे धीरे जा रहा है तो बाइंग करने का कोई मतलब नहीं था यहाँ पे, क्योंकि जो मेरा व्यू था वो बैंक निफ्टी के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव था, निफ्टी के लिए इतना नहीं था। निफ्टी मेरे को सोलह हज़ार बीस तीस की जोन तक जाता हुआ दिखाई दे रहा था, बट ये एक्स्ट्रा जो सौ पॉइंट भागे हैं कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी ने पूरी पूरी हेल्प करी है निफ्टी को ये एक्स्ट्रा सौ पॉइंट भगाने के लिए, क्योंकि आप देख सकते हो ये जो मोमेंट आया आपका देखो यहाँ पे एक ब्रेकडाउन की सिनेरियो, मतलब यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हुई यहाँ पे और इमीडिएटली रिकवरी आई। आप देखो दो बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं, इमीडिएटली रिकवरी आई। दो बज के पंद्रह मिनट में आप बैंक निफ्टी का व्यू देखो, यहाँ पे ये देखो दो बज के पंद्रह मिनट पे, दो बज के पंद्रह मिनट से बैंक निफ्टी ने जो रैली करी है तीन सौ पॉइंट की, ये तीन सौ पॉइंट की रैली ने निफ्टी को और तेज़ी से उछाल दिया ऊपर, करीब साठ से सत्तर पॉइंट एक्स्ट्रा यहाँ पे सपोर्ट मिला निफ्टी को। अब देखते हैं कि कल क्या हो सकता है और कल के लिए क्या पॉइंट ऑफ व्यू बनता है। देखो यहाँ पे क्लियरली एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दिख रहा है हमें, आप देख सकते हो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है, ठीक है। लेकिन होता क्या है, कभी कभार ऐसी स्ट्रॉन्ग कैंडल बन जाती हैं लेकिन फॉलो अप बाइंग नहीं आती है, ठीक है। कभी कभार ये ट्रैप भी बनते हैं, तो आपको इसी चीज़ का ध्यान रखना है। अगर निफ्टी ये जो हाई है आज का पंद्रह हज़ार एक सौ पचास का, इसके ऊपर अगर निफ्टी ट्रेड करने लगता है तो आप ये ब्रेकआउट को कंफर्म समझ सकते हो कि ये ब्रेकआउट है और अब आपको एक निफ्टी नई रेंज बनाता हुआ दिखाई देगा। पहले हम क्या कर रहे थे, पहले हम पंद्रह हज़ार नौ सौ से लेकर पंद्रह हज़ार चार सौ के बीच में ट्रेड कर रहे थे, लेकिन अब ये स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट सक्सेसफुल होगा अगर ये लेवल को ब्रेक करके निफ्टी ऊपर ही ट्रेड करता रहता है और सोलह हज़ार के नीचे नहीं जाता है, तो हमारे पास एक नई रेंज बन के आ सकती है सोलह हज़ार से लेके सोलह हज़ार पाँच सौ की, ठीक है ना। तो आपको एक नई रेंज बनती हुई दिखाई देगी। ये हमें एक दो दिन में कंफर्मेशन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जाहिर सी बात है कि आपके पास एक इवेंट है जो कि आर बी आई की क्रेडिट पॉलिसी है, वो आएगी छः तारीख को। तो उसके बाद हमें एक्चुअल में पता चलेगा कि मार्केट किस साइड मूव करने की कोशिश कर रहा है। अगर ये एक इवेंट से पहले की बाइंग है जो नॉर्मली होती है, तो यहाँ पे अभी भी थोड़ा सा और मोमेंटम आ सकता है कल के और परसों के ट्रेडिंग सेशन में। कल के ट्रेडिंग सेशन में तो डेफिनेटली आ सकता है, परसों के ट्रेडिंग सेशन में हो सकता है मार्केट साइडवेज चला जाए थोड़ा सा, बट कल के ट्रेडिंग सेशन में थोड़ा सा और मोमेंटम आ सकता है, इवन सोलह हज़ार दो सौ या दो सौ पचास तक निफ्टी जा सकता है। अगर हम यहाँ पे बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पे है। जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कल के वीडियो में कि ये कंटिन्यूसली आपको रेड कैंडल बनाता हुआ दिखाई दे रहा है और गिर भी नहीं रहा है, तो आपको एक स्ट्रॉन्ग बाइंग कैंडल बन सकती है आज के दिन में। तो वैसा ही हुआ, बैंक निफ्टी मेरा लॉन्ग था, बैंक निफ्टी में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिला है यहाँ पे, क्योंकि बैंक निफ्टी में मैं बुलिश था पिछले तीन चार दिन से ही कंटिन्यूसली बुलिश था मैं, बट मैं देख रहा था कि कब ये ब्रेकआउट आए कब ब्रेकआउट आए, बट फाइनली यहाँ पे इसमें ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई दिया है। तो आपको करना क्या है, कल आपको यही चीज़ ध्यान रखनी है कि देखो हाई के ऊपर निकलता है, पैंतीस हज़ार दो सौ पचास के ऊपर निकलता है तो आप बाय करिए। यहाँ पे पहला टारगेट जो होगा वो आपका होगा पैंतीस हज़ार तीन सौ पचास का, और अगर पैंतीस हज़ार तीन सौ पचास सस्टेन कर जाता है, पैंतीस चार सौ निकाल देता है, तो फिर आपके लिए एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी है पैंतीस हज़ार सात सौ के टारगेट के लिए, क्योंकि यहाँ पे ये पूरा एक गैप है, इसको बैंक निफ्टी फिल कर सकता है। हो सकता है कि एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम भी बन सकता है, क्योंकि कल एस बी आई के रिजल्ट हैं और ऑलरेडी आज एस बी आई काफ़ी अच्छा मोमेंट में था, तो हो सकता है वो और कंटिन्यूस मोमेंट दिखाए, ये चीज़ आप समझ लीजिए। और जो प्राइवेट बैंकिंग में जो बेसिकली रिजल्ट का इम्पैक्ट था उसकी वजह से जो सेलिंग आई थी, ज़्यादातर वो सेलिंग एब्जॉर्ब हो गई है और अब एक्सिस बैंक हो गया, एच डी एफ सी हो गया, कोटक महिंद्रा बैंक हो गया, सब में बाउंस देखने को मिल रहा है। तो बैंक निफ्टी कल आपको बैंक निफ्टी सरप्राइज़ कर सकता है। आज निफ्टी ने किया तो कल बैंक निफ्टी आपको स्ट्रांगली सरप्राइज़ कर सकता है। बैंक निफ्टी का जो मूवमेंट था वो बिल्कुल एंड में आया, ये आप देख सकते हो, ये एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट एंड में आया है, तो हो सकता है ये फॉलोअप में और तीन सौ चार सौ पॉइंट का मूवमेंट कर दे। तो आपको बैंक निफ्टी पे कल ज़्यादा फोकस करना चाहिए। निफ्टी के लिए स्टिल आपका अभी सोलह हज़ार दो सौ दो सौ बीस तक के टारगेट ओपन है। यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे निफ्टी इजीली जा सकता है, आपको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए। अब यहाँ पे आपको निफ्टी शॉर्ट तभी बनेगा जब निफ्टी सोलह हज़ार को तोड़ेगा, अदरवाइज़ यहाँ पे कंसोलिडेशन होगा या फिर आपको हर डिप पे बाइंग आती हुई दिखाई देगी, क्योंकि अभी जो शॉर्ट्स हैं वो थोड़े से फंसे हैं और वो शॉर्ट कवरिंग आपको हर डिप पे देखने को मिलेगी। अगर हम यहाँ पे ऑप्शन चेन में देखें यहाँ पे निफ्टी के अंदर, तो देखो आपका सोलह हज़ार के लेवल पे आपको दिख रहा है काफ़ी ज़बरदस्त पुट राइटिंग बढ़ी है। यहाँ पे सिक्सटी सेवन लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है। यहाँ पे सोलह हज़ार सौ पे भी आपको काफ़ी ज़बरदस्त ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, थर्टी फोर लाख का यहाँ पे क्लियरली। सोलह हज़ार सौ की कॉल की अगर बात करें तो पैंतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट ये फंसा हुआ है, सोलह हज़ार पे बत्तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट ये फंसा है और प्लस पंद्रह नौ सौ पे छब्बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट ये फंसा है। तो ये अभी और शॉर्ट्स कवर होना बाकी हैं, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ऊपर आपको पंद्रह हज़ार दो सौ तक निफ्टी जाता हुआ दिखाई दे सकता है ईजिली, आपको इस चीज़ पे ध्यान रखना है। अगर किसी भी रीज़न से यहाँ पे कल निफ्टी अपने इस हाई को नहीं निकाल पाता है, ये जो हाई बना नहीं निकाल पाता है, तो फिर आप थोड़ा सा अलर्ट रहिए। यहाँ पे एक एक या दो दिन तीन दिन बाद आपको अगर ये नहीं निकलता है तो आपको एक तेज़ गिरावट भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि होगा क्या, जाहिर सी बात है ये एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है। इस स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट के बेसिकली एक रेंज का ब्रेकआउट का जो टारगेट आया हमारे पास, जो रेंज थी कितनी थी हमारे पास, पंद्रह नौ सौ से लेके पंद्रह चार सौ की पाँच सौ पॉइंट की रेंज थी। हम अगर हम छः सौ पॉइंट की मान लें, सोलह हज़ार तक की मान लें, तो एटलीस्ट निफ्टी को कम से कम तीन सौ से चार सौ पॉइंट और अपसाइड जाना चाहिए। तो अगर हम देखें तो अभी हम डेढ़ सौ पॉइंट चले हैं, यहाँ पे डेढ़ सौ पॉइंट और निफ्टी को चलना चाहिए डेफिनेटली। तो तीन सौ तक का टारगेट आपको निफ्टी दिखा सकता है, तो इस पर आप ज़रूर नज़र रखिएगा। अगर नहीं पहुंचता है तो फिर ये एक फॉल्स ब्रेकआउट भी आ सकता है और फिर निफ्टी तेज़ी से नीचे भी आ सकता है। तो आपको यही पॉइंट आपको ध्यान रखना है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।